उनन सत्तरियों प्रजातंत्र दिवस का दिन अर्थात फागुन साथ गते प्रदान मंत्री ले टूडे खेल बाटा भन्नु भाय को थियो लगानी कर्तालाई हतोत सहित बनावने कुने गटना सहिय हुदेनन तरा प्रदान मंत्री को इस्तो सम्मोदन आयको 30 दिन सुक्रबार अभेर साज एक जना सर्वसाधनल को जियान जाने गरी एन्शेल का कारेलाई अगाली बम विस्पोट भयो सरकारले आसोषता पारने प्रियाश गरदा गरदे बहflowerको जो गटनाले लगानी कर्तालाई जसकाए को था ठुला लगानी का कमपणी लक्षित्र त्यस्माथी लगानी सम्मेलन के मुखमा बहेको एस्ता घटनाले बईदेशिक लगानी करतामा नकारात्माक संदेश जानेर लगानी सम्मेलनलाई समेत असर गर्न सकने चिंता देखीना थालेको छा सरकारले एथा सक्के छीटो गटनाको चान्बिन गरी कारवाई हुनु पने निजी छत्रको मागछा बहुर आस्ट्रे कमपनी का लगानी प्रभावित हुन न दिन सरकारले निपाल इस्तित बिदेशी राजदूत्र कुटने तिक नियोक का प्रतिनी दिलाई एसपारे प्रस्ट पारना सक्न पर छा यसले लगानी को बाताबर मा देखियेको नकरात्माक प्रभावलाई कम गरना सकीने उनिहरको सुजाब चा यह लाई चाहिनी नर्मलाइज गरनाय या पनन जो कतना को लाई नर्मलाइज गरनाय या हम्यों आर्थिक नगानी सम्मेलन मा कुने किसम का असर आउनना नहीं सरकाले अलिकटी अक्टिव हुन पर छे या बक्तवे या चाहिनी आपना राजदूत्र अना अम्बीशियर मार मेसेज देरे या पैंका अमीस होलाई पनी योडना चाहिनी खे अर्था बीधले पनी लगानी करता संग का भिबाद लाई सरकारले कानूनी रुप में समाधान गरे रह इंसात्मक बाटो अपनाउनला निरुत साहित गरनू पने बताऊ छन कानुन को शासन, लगानी करता लगायत सब्वे लाइ, तियो तेशको प्रत्यवती दिनशकनो पर्यो, शरकार ले तत काले जसले यो बदमार्शी गरेको हो, उल्ला इस समातेर और कानुनी कारवाई ततारु तकर सात अगाडी बढ़ायो, यहां पर क्यों चबने, कुनी योट अगाडी बदमार्शी गरेको हो, शरकार ले बदमार्शी गरेको हो, तो यही बेला कहिले अरुण तेश्रो मात, कहिले एन्शेल मा बम बिसपट का घटना बाईरा आयका छन। यस्तमा लगानी का लागी उपयुक्त अवसर परखेर बसे का लगानी करता को उत्साह, कम हुनन न दिनर, नया लगानी करताला आकर्शन गर्न, सरकार ले अउपचारिक आग्रह भन्दा पनी, सुरक्षित बाताबर्ण को गयरेंटी गर्नू अहिले को अवसेक्ता हो,